अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक न्यू रेसिपी के साथ मैं आप सबको वेलकम कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार roll samosa की रेसिपी। इतने मज़ेदार ये बनते हैं समोसे, इसकी जो फिलिंग होगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी और इसकी जो क्रिस्पीनेस है वो आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त है। तो आपने रेसिपी को बिल्कुल भी मिस नहीं करना। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर subscribe कीजिएगा, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए जल्दी से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही ईजी है इसको बनाना। तो यहाँ पर हमें चाहिए होगा दो कप के बराबर मैदा और मैदे से ही इसको बनाएंगे। इसकी डो बहुत ही परफेक्ट बननी चाहिए। इसमें ऐड कर देंगे हम अजवाइन और इससे फ्लेवर इन्हेंस हो जाता है, तो नमक ऐड कर देंगे थोड़ा सा और इसमें मैंने ऐड कर दिया है ऑयल। आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने ऑयल को यूज़ किया है। और पहले इन्हीं चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेंगे। अभी हमने पानी नहीं डालना, पानी बाद में डालेंगे और ग्रेजुअली इसको मिक्स करते जाएंगे। तो अच्छी तरह से मैंने पहले मिक्सिंग कर ली है ऑयल के साथ और इसके बाद मैंने इसमें पानी डालना स्टार्ट किया है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसकी मिक्सिंग करते जाएंगे। बहुत अच्छे सा हमने इसको गूंद लेना है और इसको आपने पतला नहीं गूंदना, इसको ज़रा सख्त रखिएगा तो बहुत ही परफेक्ट और क्रिस्पी हमारे रोल्स बनेंगे। इसको मैंने कवर करके रख दिया था तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए, ये ज़रूर रखिएगा। तो जितनी देर में आटा सेट हो रहा है उतनी देर में हम इसकी फिलिंग रेडी कर लेते हैं। उसके लिए हमें चाहिए होगा ऑयल। ऑयल लिया है मैंने यहाँ पर तकरीबन टू टेबल स्पून के बराबर और इसमें ऐड कर देंगे गार्लिक। ये फ्रेश गार्लिक है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। इसके जो फिलिंग है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगी। इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं। जैसे ही इसका कलर चेंज होगा उसके बाद हम फर्दर इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करेंगे और बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं। अगर आपके घर में मेहमान आने वाले हैं और आपने फटाफट से कोई रेसिपी ट्राई करनी है तो बहुत ही बेस्ट रेसिपी है और थोड़ी सी यूनिक है। इसकी जो शेप है वो भी थोड़ी सी डिफरेंट है, तो बनाने में भी बहुत ही ईजी है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो देखिए साथ साथ मैं कुक कर रही हूँ, थोड़े से इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो जैसे ही इसका कलर चेंज होने वाला है तो मैंने ऐड कर दिया है इसमें सूखा धनिया और ज़ीरा, ये कुटा हुआ है और इसी टाइम पर ऐड कीजिएगा तो इसकी भी खुशबू काफ़ी अच्छी सी निकल के आती है। और जैसे ही इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज होगा, खुशबू आने लगेगी, तो इसमें हम डाल देंगे थोड़े से स्पाइसेस और फ्लेम जो है बिल्कुल आपने लो रखनी है। थोड़े से इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे जिसमें है पिसी हुई लाल मिर्च, हल्दी ऐड कीजिएगा इसमें ज़रूर, ताकि बहुत अच्छा सा फ्लेवर आए। और इसमें ऐड कर देंगे नमक और थोड़ी सी मैंने इसमें ऐड की है कसूरी मेथी और इसका भी बहुत ज़बरदस्त सा फ्लेवर आता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। अच्छी तरह से अब हमने इसको कुक कर लेना है। एक मिनट कुक करेंगे, ज़्यादा नहीं कुक करेंगे। बस जैसे ही लगे कि ये मिक्सअप हो गया है तो इसमें ऐड कर देंगे बॉयल्ड पोटैटोज़। इनको मैंने बॉयल कर लिया था और तकरीबन तीन अदद के बराबर मैंने आलू लिए थे, हल्का हल्का मैश किया था और इसमें मैंने ऐड कर दिया है। जब इसमें ऐड करेंगे तो हम इसको अच्छी तरह से कुक कर लेंगे और साथ ही थोड़ा सा और इसको स्मूथ बना लेंगे। तो अच्छी तरह से इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं पहले।
इस तरह से जब फिलिंग रेडी करेंगे तो बहुत ही खाने में टेस्टी हमारे samosa roll बनेंगे। आप समोसे में भी ये फिलिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको बाउल में रख लिया है और अब मैंने ऐड किए हैं अनियंस, छोटे छोटे कट किए हुए हैं, चॉप्ड हैं ये, और इसी टाइम पर ऐड कीजिएगा तो थोड़े से क्रिस्पी रहते हैं और जब हम बाइट करते हैं, खाते हैं इसको, तो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो आपने कुक करते हुए नहीं डालना, इस टाइम पर डालिएगा और अच्छी तरह से इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं। और मिक्सिंग करने के बाद हमने अब इनके रोल बनाना स्टार्ट करने हैं। तो यहाँ देखिए हमारी डो बिल्कुल सेट हो चुकी है। अब हम इसको बेल लेंगे। इसके मैंने छोटे-छोटे पेड़े कर लिए थे और इसी पेड़े को मैंने बेल लिया है, यानी कि आपने बहुत ही छोटा पेड़ा लेना है और उनको बेलते जाना है। तो ये मैंने पतली सी एक रोटी सी बेल ली है और इसमें रख देंगे ये पोटैटोज़। इस तरह से लंबाई में रखिएगा और इस तरह से आपने प्रेस कर देना है तो शेप भी एक्यूरेट आएगी रोल की। तो यहाँ पर देखिए मैं आगे क्या प्रोसेस करूँगी। यहाँ पर मैंने लिया है पिज़्ज़ा कटर और इस तरह से इसकी कटिंग करते जाएंगे। बिल्कुल एजिस पर आपने कट नहीं कर देना, इस तरह से आपने मिड से कटिंग करनी है तो बहुत ज़बरदस्त हमारे रोल्स बनेंगे। अगर पिज़्ज़ा कटर अवेलेबल नहीं है तो आप नाइफ़ की मदद से भी इसकी कटिंग कर सकते हैं। बस आपने एंड तक इसको नहीं कट कर देना, बस मिड से कट कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने स्लरी ली है, इस स्लरी को मैंने बनाने के लिए मैदा लिया था और पानी लिया था, दोनों को मिक्स कर लीजिएगा तो परफेक्ट सी स्लरी बन जाएगी। मैंने अपनी बहुत सी रेसिपीज़ में स्लरी बनाने का तरीका बताया है तो आप देख सकते हैं। तो इसके जितने भी एजेस हैं राउंड, इस पर आपने इस स्लरी को लगा देना है ताकि जब हम इसको बाइंड करें तो बहुत अच्छी सी बाइंडिंग हो जाए, जो अंदर वाला बैटर है बिल्कुल भी बाहर ना निकले। क्योंकि हमने इस बैटर में ना तो चावल का आटा यूज़ किया है ना ही कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है। तो यहाँ से देखिए मैंने ये जो इसके एजेस हैं इसको टर्न कर दिया है, दोनों साइड से टर्न कर लीजिएगा अच्छी तरह से। और इसका ये वाला जो पार्ट है साइड वाला, इसको भी टर्न कर लेंगे और अच्छी तरह से टाइटली आपने इसको रोल आउट कर देना है तो परफेक्ट सा हमारा रोल रेडी हो जाएगा। तो इसी तरह से मैं सारे रोल्स रेडी कर लूँगी। ये इंतहाई क्रिस्पी बनने वाले रोल्स हैं और जो इसके ऊपर लेयरिंग है वो डबल ट्रिपल हो जाती है, तो बहुत ही क्रिस्पी ये हमारा रोल बनेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा और देखने में भी बहुत ही यूनिक है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इसमें फिलिंग आप कोई भी कर सकते हैं, चाहे तो चिकन की कर लीजिएगा, चाहे तो पोटैटोज़ की कर लीजिए, आप पर डिपेंड करता है। तो इसी तरह से मैं और रोल्स रेडी कर लूँगी।
इनको बनाना इंतहाई आसान है, आप फटाफट से ये रोल्स रेडी कर सकते हैं। बस आपने जो डो है ज़्यादा पतली नहीं रखनी, इसको सख्त रखेंगे तो बहुत ही परफेक्ट रोल्स बनेंगे। तो ये देखिए हमारा रोल रेडी हो चुके हैं सारे और ये बिल्कुल परफेक्ट हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रखा हुआ है। वन बाय वन इनको ऐड करते जाएंगे और इनको बहुत अच्छा सा कलर दे देंगे। एकदम से हाई फ्लेम मत कीजिएगा, बस ऑयल गर्म हो। तो तकरीबन छः से सात मिनट लगेंगे इनको पकाने में, बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा। अगर आप इन्हें डीप फ्राई करना चाहें तो डीप फ्राई कर लीजिएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने जो ऑयल की क्वांटिटी है वो ज़्यादा नहीं रखी, बस नॉर्मल है और इसी में ही मैं इनको कुक कर लूँगी, फ्राई कर लूँगी। बहुत ही परफेक्ट ये बनेंगे। जैसे ही लगे कि थोड़ा सा कलर चेंज होने वाला है तो इनको टर्न करते जाइएगा ताकि ये ज़्यादा डार्क मत हों और जो फ्लेम है वो मीडियम टू लो रखिएगा। एकदम से हाई कर देंगे तो ऊपर से तो ये पक जाएंगे, लेकिन अंदर है इसके लेयरिंग तो वो कच्ची रह जाएगी जो खाने में अच्छी नहीं लगेगी। बस इस तरह से टर्न करते जाएंगे तब ही बहुत परफेक्ट सा कलर आएगा। परफेक्ट कलर किस तरह से देना है वो मैं आपको बताती हूँ। इस तरह से आपने हल्का हल्का इसको टर्न करना है तो बहुत ही एक्यूरेट कलर आएगा, कहीं से भी डार्क और कहीं से भी लाइट नहीं होगा, बिल्कुल परफेक्ट कलर आएगा। तो हल्का हल्का इसको यूँ टर्न करेंगे तो हमारा जो कलर है परफेक्ट सा रोल्स के ऊपर आ जाएगा। तो ये देखिए हमारे रोल्स बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे और निकालने के बाद गरम गरम आप इन्हें सर्व कीजिएगा। आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त ये बने हैं और कलर भी बिल्कुल एक्यूरेट आया है। आप इसी रेसिपी को फॉलो करते हुए अगर ये बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी भी ये रेसिपी बहुत अच्छी बनेगी। देखिए बहुत ही क्रिस्पी ये हमारे रोल्स बने हैं, बिल्कुल ऐसे लगेगा जिस तरह से आपने मार्केट से रोल मंगवाए हैं सेम उसी तरह से ये फ्लेवर देगा, क्योंकि इसमें जो हमने अंदर फिलिंग ऐड की है वो पहले कुक कर ली है और कुकिंग के बाद इसका जो फ्लेवर है वो ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर subscribe कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके जाइएगा और वीडियो को Like ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।